इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ambrodil Drop आपके बच्चे की खांसी को आराम देने और आराम दिलाने में मदद करती है। यह गाढ़े बलगम को ढीला करता है जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे सांस लेना आसान हो जाता है और खांसी की आवृत्ति कम हो जाती है। दवाओं के साथ गुनगुना पानी पीने और गर्म नमक के पानी से गरारे करने से भी आपके बच्चे के लक्षणों को कम करने में मदद मिल सकती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे एक चिन्हित ड्रॉपर से मापें और इसे निर्देशानुसार लें। Ambrodil Drop को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Ambrodil Drop एक म्यूकोलिटिक दवा है। यह नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम यानी कि कफ को पतला और ढीला करता है जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इसके अलावा यह सुखदायक प्रभाव प्रदान करके गले में खराश और सूखे गले के दर्द और जलन से राहत देता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।